क्रिकेट की इनसाइड खबरों के लिए सब्सक्राइब करें Hindustan News24 और सबसे पहले वीडियो देखने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
आईसीसी क्रिकेट विश्व कप खत्म हुए लगभग एक हफ्ते बीत चुके हैं, लेकिन भारतीय क्रिकेट फैंस न्यूजीलैंड के खिलाफ सेमीफाइनल में मिली करारी हार अभी तक नहीं भूले। जी हां, न्यूजीलैंड द्वारा दिए गए 240 रनों के छोटे लक्ष्य के सामने भारतीय टीम की मजबूत बल्लेबाजी ताश के पत्तों की तरह बिखर गई थी। पूरे टूर्नामेंट में शानदार बल्लेबाजी करने वाले रोहित शर्मा, विराट कोहली और लोकेश राहुल मात्र एक एक रन बनाकर आउट हो गए। इसके बाद भारतीय बल्लेबाजों को संभलने का मौका नहीं मिला। एक के बाद एक लगातार अंतराल पर विकेट गिरते रहे और निर्धारित 50 ओवर में पूरी भारतीय टीम 221 रन पर सिमट गई। हालांकि आखिरी में ऑलराउंडर रविंद्र जडेजा ने तूफानी पारी खेलकर मैच में रोमांच ला दिया था और एक समय ऐसा लगा जडेजा भारत को जीत दिलाकर इतिहास रच देंगे, लेकिन शायद किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। दूसरे छोर से महेंद्र सिंह धोनी शायद आक्रामक बल्लेबाजी करते तो भारत यह मैच जीत सकता था। एक छोर से जडेजा ने अपनी पूरी ताकत झोंक दिया था, लेकिन कहते हैं ना, एक अकेला चना भाड़ नहीं फोड़ सकता। धोनी की धीमी पारी को भारत की हार का जिम्मेदार ठहराया गया, लेकिन कुछ क्रिकेट फैंस की माने तो भारत की हार की वजह धोनी की धीमी पारी नहीं बल्कि कुछ और ही है। निश्चित तौर पर इस मैच में जसप्रीत बुमराह और भुवनेश्वर कुमार ने शानदार गेंदबाजी की, लेकिन युजवेंद्र चहल थोड़े खर्चीले साबित हुए। इससे पहले के मैचों में जब भुवनेश्वर कुमार को चोट की वजह से बाहर होना पड़ा तो उनकी जगह भारतीय टीम की प्लेइंग 11 में Mohhamed Shami को शामिल किया गया था। शमी ने अफगानिस्तान के खिलाफ न सिर्फ हैट्रिक विकेट लिया बल्कि शर्मनाक हार से भी भारत को बचाया था। चार मैचों में चौदह विकेट लेने वाले Mohhamed Shami को न्यूजीलैंड के खिलाफ प्लेइंग 11 में शामिल किया जाता तो निश्चित तौर पर भारतीय टीम जीत हासिल कर सकती थी, लेकिन कोहली और शास्त्री की मनमानी ने भारत की लुटिया डुबो दी। भारतीय टीम के पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी का भी मानना है कि Mohhamed Shami को प्लेइंग 11 में शामिल किया जाता तो न्यूजीलैंड टीम को 200 से कम स्कोर पर रोका जा सकता था।